Maximum per class intake का क्या मतलब होता है, यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मैक्सिमम का मतलब होता है अधिकतम या अधिक से अधिक, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा, और पर क्लास मतलब कि एक कक्षा में, और इनटेक मतलब प्रवेश, यानी कि एक कक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा कितने स्टूडेंट लिए जा सकते हैं या लिए जाते हैं, यानी कि कितने स्टूडेंट्स एक क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अटेंड कर सकते हैं, उसको Maximum per class intake कहते हैं। यानी कि मान लीजिए आप किसी स्कूल या संस्था की बात कर रहे हैं जहाँ पर एक क्लास में तीस बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा बैठ सकते हैं, तो उसको हम कहेंगे कि Maximum per class intake जो है वो थर्टी है, यानी कि तीस स्टूडेंट जो हैं एक क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा लिए जा सकते हैं। यानी कि Maximum per class intake refers to the maximum number of students और participants allowed in a particular class और educational program. यानी कि किसी क्लास में या किसी educational program में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या जो स्टूडेंट्स की हो सकती है उसे Maximum per class intake कहा जाता है। It is the upper limit set by the institution or organization to ensure that the class remains manageable and conducive to effective teaching and learning. यानी कि जो टीचिंग और लर्निंग है वो इफेक्टिव तरीके से हो सके, इसलिए जो है इंस्टीट्यूशन इस पर एक लिमिट रखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एक क्लास में इतने बच्चे ही हो सकते हैं। इसको इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। The school has a maximum per class intake of thirty students to maintain a good teacher student ratio. यानी कि जो टीचर और स्टूडेंट का जो रेशियो है, जो अनुपात है, उसको अच्छा बनाए रखने के लिए यह स्कूल जो है सिर्फ तीस बच्चे हर क्लास में रखता है। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।